गुड मॉर्निंग, नमस्कार। मैं अशोक, श्री अरविंदो सोसाइटी के प्रतिनिधि के रूप में आप सभी शिक्षक, शिक्षाविदों जो भी हमारे साथ लोग जुड़े हैं, उन सभी का हार्दिक स्वागत करना चाहता हूँ और हार्दिक अभिनंदन करना चाहता हूँ। कल हमने जीवन के बहुत महत्वपूर्ण विषय पे कुछ चर्चा की थी और वो विषय था ध्यान। हमने बताने का प्रयास किया था कि एक सामान्य व्यक्ति, चाहे वो मजदूर हो, चाहे वो कर्मचारी हो, चाहे वो अधिकारी हो, वो व्यापारी हो या राजनेता हो या ऋषि हो या मुनि हो, उन सभी के लिए ये आवश्यक है कि ध्यान की एक सामाजिक परिभाषा से हम परिचित हों। हम चाहते थे कि ध्यान का एक मूलभूत सिद्धांत या ध्यान का एक मूलभूत भाव आप सब लोगों तक पहुँचे। इसलिए कल हमने एक कहानी के द्वारा, चार मजदूरों के द्वारा एक मंदिर के निर्माण में जो सहयोग था उस पर कहानी बताते हुए उसे स्थापित करने का प्रयास किया था और फिर उसकी आवश्यकता पे भी थोड़ी सी चर्चा हमने आपके साथ की थी कि ध्यान की आवश्यकता क्यों है। और कल हमने आपसे वायदा किया था कि आज हम ध्यान की विधियों पे आपके साथ चर्चा और परिचर्चा करेंगे। ध्यान की विधियों पे हम चर्चा और परिचर्चा करें उससे पहले एक बात बहुत आवश्यक है, जो हमने कल बताया था कि ध्यान का अर्थ यह है कि हम स्वयं को जान लें। हम स्वयं को जान लें तो निश्चित रूप से अगर हम स्वयं को जान लेंगे तो हम शरीर और आत्मा के बीच में जो भेद है उसे जान पाएँगे, और अगर उसे भेद पाएँ, उस भेद को जान पाएँगे तो निश्चित रूप से मृत्यु हमारे लिए फिर अजनबी नहीं होगी। हम मृत्यु का स्वागत करने के लिए भी तैयार होंगे और जीवन का स्वागत करने के लिए भी तैयार होंगे। आज हम थोड़ा सा इस विषय पे बातचीत करना चाहते हैं कि मृत्यु और जीवन है क्या, चेतन और अचेतन है क्या, नास्तिकता और आस्तिकता क्या है, और इन सारी चीजों को समझने के बाद क्या ये संभव है कि हम दोनों को का एक रूप स्वीकार कर पाएं, एक रूप को समझ पाएं। हम समझ पाएं कि ये दोनों चीजें का स्वरूप अलग हो सकता है, लेकिन ये दोनों चीजें एक ही हैं।
इस विषय पे हम बात करेंगे। हम इस विषय को समझाने के लिए जो एक विधि है योग, उस पर थोड़ी सी चर्चा मैं आपके साथ करना चाहता हूँ। हमने कल आपसे वायदा किया था कि हम सांस के श्वास के द्वारा बताएँगे कि किस तरह से ध्यान स्थापित किया जा सकता है, निश्चित रूप से बताएँगे, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि उस प्रक्रिया में उतरने से पहले हम थोड़ा सा जो योग है उसके बारे में जान लें। एक अवधारणा, एक धारणा, एक भाव जो ध्यान का है वो तभी संभव है, तभी हम आत्मसात कर पाएँगे जब हम योग समझ लें। योग माने होता है जोड़, योग का मतलब है टोटल, योग का मतलब है दो चीजों का मिलान। कौन सी दो चीजों का मिलान? चेतन और अचेतन। आपको आश्चर्य होगा कि एक युगों तक एक विवाद चलता रहा विज्ञान में और आध्यात्मिकता में। आध्यात्मिकता का कहना था कि केवल और केवल ऊर्जा है, पदार्थ नहीं है। और विज्ञान का कहना था कि केवल पदार्थ है, ऊर्जा नहीं है। उनका कहना था, आध्यात्मिकों का कहना था कि ऊर्जा का ही अस्तित्व है, और नास्तिकों का कहना था कि ऊर्जा का कोई अस्तित्व नहीं है, पदार्थ का अस्तित्व। लेकिन एक लंबी बहस और लंबे अंतराल के बाद आज नास्तिकों ने या भौतिकवादियों ने भी ये स्वीकार करना शुरू कर दिया है कि ऊर्जा का बदला हुआ स्वरूप ही पदार्थ है, और आध्यात्मिक लोगों ने स्वीकार करना शुरू कर दिया है कि पदार्थ का बदला हुआ स्वरूप ही ऊर्जा है। मैं एक बहुत मोटा सा उदाहरण अगर आपको दूं, आप बहुत सारे लोग मांसाहारी हैं। किसका मांस खाते हैं? एक चेतन पशु का। आप बहुत सारे लोग शाकाहारी हैं, जीती जागती सब्जी तोड़ के खा जाते हैं, चेतनता होती है उसमें। जब तक बेल से कोई भी चीज, जब तक वृक्ष से कोई भी चीज लगी है तो उसमें चेतनता, उसमें चेतनता निश्चित रूप से पाई जाती है। बहुत सारे वैज्ञानिक परीक्षण हुए हैं, परीक्षण हुए हैं जिनके आधार पे ये सिद्ध हुआ है कि अगर बेल से कोई जुड़ा कोई भी सब्जी है, वृक्ष से जुड़ा हुआ कोई फल है, तो उसमें चेतनता होती है, उसमें, उसमें वो चेतन होता है, वो बढ़ता है, वो घटता है, वो सूखता है, वो पेड़ से भोजन प्राप्त करता है। तमाम चीजें जो मनुष्य करता है, जो एक जीव करता है, वो वृक्ष और सब्जियाँ भी करती हैं।
जब हम उन्हें खाते हैं तो चेतन अवस्था के बाद जब हम मल त्याग करते हैं तो अचेतन अवस्था में परिवर्तित हो जाता है। और इसी प्रकार हम बहुत सारी जो ऊर्जा है, जो हम ऊर्जा व्यतीत करते हैं, जो हम ऊर्जा उत्पन्न करते हैं, जो हम कार्य करते हैं, निश्चित रूप से वो पदार्थ में कन्वर्टेड हो जाती, बदल जाती। तो पदार्थ और ऊर्जा एक ही वस्तु के दो सिरे हैं। एक मोटा सा उदाहरण मैंने आपको दिया है। जैसे मैं अगर दूसरी बात कहूँ कि सच और झूठ एक ही एक ही विषय के दो सिरे हैं। अगर राम और रावण की मैं बात करूँ तो अगर राम के कोई पुजारी हैं तो उनमें कहीं ना कहीं अंश मात्र रावण में राम भी स्थापित है, निश्चित है और राम में रावण भी स्थापित है। राम को अगर कोई रावण के रूप में देखना चाहता है तो निश्चित रूप से ढूंढ लेता है, कुछ ना कुछ ऐसा ढूंढ लेता है जो रावण से मिलता जुलता है और रावण में अगर कोई रावण का पुजारी है तो उसमें राम ढूंढ लेता है। ये संभव नहीं है कि केवल कोई व्यक्ति राम ही हो और कोई व्यक्ति रावण ही हो। ये किसी भी व्यक्तित्व के दो सिरे हो सकते हैं। इसी तरह सच और झूठ के भी दो सिरे हो सकते हैं। और दो ही सिरे हैं दुनिया में सारी चीज़ों के। एक सुंदर सा उदाहरण मैं देना चाहता हूँ कि अगर कोई प्रेमी, कोई प्रेमिका, कोई अप्रेमिका, कोई प्रेमी को कहती है कि मैं आपको बहुत प्यार करता हूँ, मैं बहुत प्यार करती हूँ, मैं आपसे जीवन भर अलग नहीं होना चाहती, मैं आपसे जीवन भर अलग नहीं होना चाहता, तो ये शब्द आया ही किस लिए? ये शब्द अलग होने का आज तो मिलन का दिन है, आज तो मिलन का दिन है, निश्चित रूप से आज बिछड़ने की बात तो नहीं होनी चाहिए। लेकिन जो असुरक्षा की भावना है वो निश्चित रूप से ये भाव उत्पन्न कर रही है कि आज हमारा मिलन है तो कल विछोह भी होगा, हम दूर भी होंगे। इसलिए मिलन के साथ साथ वो वाक्य भी स्वतः ही निकल आता है। लेकिन ये सच्चाई को स्वीकार करना आसान काम नहीं है। इस सच्चाई को स्वीकार करना ही बहुत बहुत कठिन काम है। आज हम इसी विषय पे बात करना चाहते हैं कि सच्चाई हमें स्वीकार करनी पड़ेगी। सच्चाई इस तरह स्वीकार करनी पड़ेगी कि अगर कोई व्यक्ति बेहोशी की हालत में है, कोई व्यक्ति शराब पिए हुए है या नशा किए हुए है, उसे अपने अस्तित्व का भूल भुलैया में पड़ गया है, तो निश्चित रूप से उसके अंदर जो कुछ है वो बाहर निकल आता है।
एक बहुत सारे उदाहरण हैं इस बात के कि बहुत सारे अपराधी जब अपना जो वास्तविकता है, जो तथ्य है, जो उन्होंने अपराध किया है, जो सत्यता है, वो इतने चालाक होते हैं कि किसी भी कीमत पे, किसी भी प्रश्न के उत्तर में वो ये प्रस्तुत नहीं कर, करते, वो ये नहीं बताते कि उन्होंने क्या अपराध किया और क्यों किया। और लास्ट एक ही सिस्टम होता है कि उन्हें नशे की अवस्था में लेके जाया जाए और नशे की अवस्था में जाके उनसे सच उगलवाया जाए। और कई बार वो नशे में सच उगल देते हैं। अर्थात सच्चाई जानने के लिए मनुष्य को एक रस होना पड़ेगा, दोनों बातें उसे स्वीकार करनी पड़ेंगी। और वो तभी तभी संभव है कि जब हम दोनों रसों को, जब हम पदार्थ को और ऊर्जा को दोनों को एक दूसरे का रूपांतर स्वीकार कर लें तो निश्चित रूप से हमें ध्यान करने में बहुत मदद मिलेगी। और अगर हम ये बात कहें कि हम नास्तिक और आस्तिकों की तरह झगड़ा करे बगैर ऊर्जा और पदार्थ को ये स्वीकार कर लें कि एक दूसरे के रूप हैं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। ये दीवार जो खड़ी है, ये दीवार खड़ी की गई है। ये दीवार को खड़ा करने का प्रयत्न किया गया है। सब जीतना चाहते हैं इस दुनिया में। इस दुनिया में कोई हारना नहीं चाहता। और फिर जीतने के लिए कुतर्कों का सहारा लेते हमने कोई चीज़ प्रतिपादित कर दी, उसे स्थापित कर दिया, उससे कोई समझौता नहीं करना चाहता, उसमें कोई परिवर्तन स्वीकार नहीं करना चाहते। और अगर कोई व्यक्ति उसमें परिवर्तन स्वीकार करने की बात भी करता है, यथार्थ से और सच्चता से और सत्यता से हमें परिचय कराना चाहता है, तो हम समाज के लोग उसे फांसी पर टांग देते हैं, उसे जहर दे देते हैं। स्वीकार न स्वीकार करने की बात तो अलग है। पूरा इतिहास इस चीज से भरा है कि अगर कोई सत्यता से हमारा परिचित कराना चाहता है, गैलीलियो उसका उदाहरण हो सकता है। गैलीलियो ने जब कहा कि पृथ्वी भी घूमती है, तो ईसाइयों ने कहा कि आज हमारे सिद्धांतों में से एक सिद्धांत की पृथ्वी नहीं घूमती है, उसे गैलीलियो अगर घुमा के हमारे सिद्धांतों को कल सारे सिद्धांतों को घुमा देगा, इसलिए जितनी जल्दी हो सके इस आदमी को फांसी लगा दो, इस आदमी को मार दो। ऐसे बहुत सारे इतिहास के उदाहरण हैं। स्वामी दयानंद सरस्वती जैसे लोग जिन्होंने धर्मांधता रूढ़ रूढ़िवादिताओं का विरोध किया तो उन्हें भी जहर दे के मार दिया गया। और बहुत सारे उदाहरण दिए जा सकते। अर्थात हर आदमी जीतना चाहता है, वो हारना नहीं चाहता। खासकर धार्मिक जो लोग हैं वो तो केवल और केवल जीतना चाहते हैं, इसलिए बड़ा विवाद है पूरी दुनिया में। ध्यान की सौ से भी ज़्यादा विधियाँ हैं और कोई भी कोई भी विधि अपने को कम विधि मानने को तैयार नहीं है। वो कहते हैं ये श्रेष्ठ विधि है, ये एक ऐसी विधि है जिससे प्रकृति को, ईश्वर को जाना जा सकता है, अपने को जाना जा सकता है। इसलिए सबसे, लेकिन कोई भी जितनी भी विधि है उसमें योग को नकारा नहीं जा सकता। अर्थात चेतन और अचेतन अवस्था को स्वीकार करना ही पड़ेगा। उसे स्वीकार करे बगैर आप ध्यान नहीं कर सकते। ध्यान का अर्थ ही है कि उन दोनों के विवाद को मिटा देना है। इसमें जो हारने और जीतने वाली बात है, इससे परे जाना पड़ेगा। मुझे लोथ लाउत्से की एक बात याद आ गई। लाउत्से कहते थे कि मैं किसी से हारता नहीं हूँ, मुझे कोई हरा नहीं सकता है। वो एक गाँव में ठहरे हुए थे। जैसे ही जनरल आदमी कह देता है, उन्होंने भी कह दिया कि मुझे कोई हरा नहीं सकता। वो गाँव पहलवानों का था, वहाँ कुश्ती करने वाले बहुत लोग थे। उन्होंने सोचा कि शायद ये हमारे पूरे गाँव को चैलेंज कर रहे हैं कि कोई मुझे हरा नहीं सकता है। उनमें से जो सबसे श्रेष्ठ पहलवान था, उसने अपना लंगोट बांधा और लाउत से जहाँ ठहरे हुए थे उनके बाहर आके ताल ठोकने लगा, निकल बाहर, मैं देखता हूँ तुझे। तैने कहा है ना कि मुझे कोई हरा नहीं सकता, मैं तुझे हराऊँगा। हराऊँगा ही नहीं, मैं तुझे जान से मार दूँगा अगर तू मेरे से लड़ेगा नहीं तो। लाउत से गए, एक बार तो घबरा गया, लेकिन फिर उसने हिम्मत जुटाई और लाउत से बाहर आके जहाँ भी तंबू में ठहरा हुआ था वहाँ से बाहर निकल के ज़मीन पर लेट गया। और ज़मीन पे लेट गया, चित लेट गया, बिल्कुल चित। उसने उस पहलवान से कहा कि आओ मेरे छाती पे चढ़ जाओ। उस पहलवान ने कहा, तू कैसा कैसा पहलवान है, तू कैसा पहलवान है कि बिना लड़े ही हार गया, ज़मीन पे लेट गया, चित लेट गया और कह रहा है मेरी छाती पे चढ़ जाओ। तू तो चैलेंज कर रहा था पूरे गाँव को, अब लड़ता क्यों नहीं है? तो उसने कहा तुम मेरी छाती पे चढ़ जाओ, मैं तब बताऊँगा। पहलवान ने कहा क्यों चढ़ जाऊँ आपकी छाती? मैं बिना लड़े किसी की छाती पे नहीं चढ़ सकता, मैं बिना लड़े जीतना नहीं चाहता, मैं लड़के जीतना चाहता हूँ।
लेकिन लाउत से ऐसे ही चित पड़े रहे। उन्होंने कहा तो उठता क्यों नहीं है? पहलवान ने कहा तो उठता क्यों नहीं है? तो उसने कहा कि मैं जीत, मैं जीतने के लिए कभी जीवन में लड़ा नहीं, मैं तो हार स्वीकार ही कर लेता हूँ, इसलिए तो कहता हूँ कि मुझे कोई हरा नहीं सकता। ये भाव अगर उत्पन्न हो जाए संसार के तमाम उन ऋषियों में, उन मुनियों में, उन धार्मिक व्यक्तियों में जो धर्म की उत्पत्ति की बात करते हैं, तो निश्चित रूप से ये विवाद खत्म हो जाएगा। और ये विवाद खत्म हो जाएगा तो फिर चेतन और अचेतन की जो लड़ाई है, आस्तिक और नास्तिक की जो लड़ाई है, ऊर्जा और पदार्थ की जो लड़ाई है, वो सब सब खत्म हो जाएगी। सब खत्म हो जाएगी तो ये स्वीकार, ये, ये स्वीकार कर लेगा मनुष्य, निश्चित रूप से स्वीकार कर लेगा कि इन दोनों में कोई अंतर नहीं है, और दोनों में कोई अंतर नहीं है तो दोनों का स्वागत करने लगेगा, दोनों को स्वीकार कर लेगा। जहाँ जीवन को स्वीकार करेगा वहाँ मृत्यु को भी स्वीकार करेगा, जहाँ हार को स्वीकार करेगा वहाँ जीत को भी स्वीकार करेगा, जहाँ जीत को स्वीकार करेगा वहाँ हार को भी स्वीकार करेगा, कोई विवाद नहीं रहेगा। इसलिए जो योग, योग साधना की बात है उसमें केवल और केवल ये बात मैं निश्चित रूप से बताना चाहता था कि योग का अर्थ है कि दो चीजों के दोनों सिरों को स्वीकार करना है। जहाँ जीवन को स्वीकार करना है वहाँ मृत्यु को भी स्वीकार करना है, और मृत्यु को स्वीकार करके केवल वहीं नहीं रुक जाना है, फिर जीवन को भी स्वीकार करना है कि मृत्यु के बाद फिर जीवन आएगी, उसे भी स्वीकार करना है। और उसके लिए हमें बहुत सरल होने की आवश्यकता है। सरल का मतलब ऐसा सरल जो प्रकृति की गोद में जो हम पलते हैं, जो बढ़ते हैं, जो सब, वो वैसे ही हम अपने को स्वीकार करें। उसकी भी एक छोटी सी कहानी है मैं जो आपसे जरूर शेयर करना चाहूँगा। एक बार लाउत से अपने शिष्यों के साथ जंगल में जा रहे थे, कुछ शिष्य थे उनके साथ। वो एक जंगल से गुजरे तो वहाँ बहुत सारे मजदूर मशीन लेके सारे वृक्षों को काट रहे थे, जंगल को नष्ट करके उसे खेती की भूमि बनाने का प्रयास कर रहे थे। लेकिन उन्होंने एक पेड़ छोड़ रखा था। पेड़ बड़ा जबरदस्त था, इतना बड़ा पेड़ था कि उसके नीचे सैकड़ों पशु पक्षी आ सकते थे, सैकड़ों मनुष्यों को आश्रय देने वाला पेड़ था, इतना बड़ा पेड़ था। लेकिन उन्होंने उसे नहीं काटा था। उन्होंने उसे नहीं काटा था तो लाओत्से के मन में बात आई कि सारा जंगल काट दिया, इस पेड़ को क्यों नहीं काटा है? तो उन्होंने अपने शिष्यों से कहा कि जाके पेड़ से पूछो कि उसे क्यों नहीं काटा है।
आप भी आश्चर्य कर रहे होंगे कि पेड़ क्या बताएगा। निश्चित रूप से उन शिष्यों को भी आश्चर्य हुआ कि पेड़ कैसे बता सकता है कि मुझे काटा है, नहीं काटा है, मुझे क्यों नहीं काटा है। लेकिन गुरु का आदेश था, ये जितने दार्शनिक हैं, जितने जो भी आध्यात्मिक व्यक्ति हैं, सच बताएँ, जैसे हमने कल कहा था कि आधे पागल नहीं होते हैं, ये पूरे पागल होते हैं। बिना पूरे पागल हुए आदमी ईश्वर को प्राप्त ही नहीं कर सकता है, पूरा पागल होना पड़ता है, या हो, पागल होने के बाद ही उन्हें वो वो मिलता है जो वो प्राप्त करना चाहते हैं। शिष्यों को आदेश मिला तो वो पेड़ के चारों तरफ जाके घूमने लगे। उन्होंने कई बार उच्चारण किया कि भाई आपको क्यों नहीं काटा है, हमें हमें बताना, हमारे गुरुजी ने कहा है कि पूछ के आओ, तो हम पूछ रहे हैं कि आपको क्यों नहीं काटा है। पेड़ क्या बोलता, पेड़ तो कुछ भी नहीं बोला, चुपचाप ही रहा पेड़। और जब शिष्यों ने सोचा कि पेड़ तो कोई जवाब नहीं दे रहा है, तो उन्होंने उस ठेकेदार से जाके पूछ लिया जो पेड़ कटवा रहा था। उससे जाके पूछा कि भाई साहब आपसे एक बात पूछनी है, हमारे गुरुजी ये जानना चाहते हैं कि आपने ये पेड़ क्यों नहीं काटा। तो ठेकेदार ने कहा कि भाई आप देखते नहीं कि इसके जितने तने हैं वो ऐसे उल्टे सीधे हैं, तिरछे बंके हैं कि उनका कोई फर्नीचर तो बनाया नहीं जा सकता, तो इसकी लकड़ी किसी काम की नहीं है। शिष्यों ने कहा तो ठीक है, चलो फर्नीचर नहीं बनाया जा सकता है, लेकिन ईंधन तो बनाया जा सकता है। बोले ईंधन की बात सुनिए, ईंधन की बात यह है कि अगर इसकी लकड़ी आप जला दें तो निश्चित रूप से एक ऐसा धुआँ निकलता है जिससे बेहोशी हो जाती है, इतना गंदा धुआँ है इसका। तो उन्होंने कहा तो इसके पत्ते कहीं कुछ काम नहीं आ सकते हैं क्या? पशु खा सकते हैं, भेड़ बकरियाँ खा सकती हैं। बोले इसके पत्तियाँ ना भेड़ खाती हैं ना बकरियाँ खाती हैं, इसके तनों का फर्नीचर नहीं बनाया जा सकता, इसकी टहनियों का ईंधन नहीं बनाया जा सकता, और इसके पत्ते कोई खाता नहीं है, इसलिए इसलिए इस पेड़ को हमने नहीं काटा है, छोड़ दिया। शिष्यों ने आके बताया, अपने गुरुजी को बताया कि गुरुजी हमने पेड़ के चारों तरफ उससे बहुत क्वेश्चन पूछे, पेड़ ने तो कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन जो ठेकेदार है जो काट रहा था उसने ही जवाब दिया है, जो हम आपको प्रेषित कर रहे हैं, आपको बता रहे हैं।
तो गुरुजी ने कहा, धन है ऐसा पेड़ जिसने इस समाज के लिए अपने को व्यवस्थित करने का कोई प्रयत्न नहीं किया। वो जैसा था वैसा ही रहा। उसने अपने तने को सीधा करने का कोई प्रयास नहीं किया। अपनी टहनियों में जो कुछ था उसे ही स्वीकार किया। जैसे उसे पत्ते प्रकृति से मिले वैसे ही स्वीकार किए, उनमें कोई सुधार करने की कोशिश नहीं की। अर्थात अपने को सहर्ष वैसा ही स्वीकार कर लिया जैसा हूँ। इसलिए आज कोई विवाद नहीं है, और विवाद नहीं है तो कोई उसके संघर्ष में भी नहीं खड़ा है, कुछ के विपरीत में भी नहीं खड़ा है, उसे कोई काटने के लिए भी नहीं खड़ा है। इस दुनिया में अगर सहज लोग स्वीकार कर लें तो निश्चित रूप से विवाद खत्म हो जाएगा। दोनों व्यक्तियों का, दोनों देशों का, दोनों धार्मिक धारणाओं, मान्यताओं का, दोनों धर्मों का, सबका विवाद खत्म हो जाएगा अगर आदमी सहज रूप से स्वीकार कर ले। ये कहानी मैं इसलिए आपको सुनाना और बताना चाहता था कि हमारे मन में भी बहुत सारे विवाद चलते रहते हैं, धार्मिक आधार पर विवाद चलते रहते हैं। हमारा जन्म इस धर्म में हुआ, हमारा धर्म इस जाति में हुआ। दूसरे लोग अपने धर्म की बात करते हैं, हम अपने धर्म की बात करते हैं। कभी एक साथ बैठ के उन दोनों सिरों को स्वीकार करने की कोशिश नहीं करते जो दोनों सिरे एक ही धर्म के हैं, एक ही विचारधारा के हैं और एक ही रास्ता है। हम सबका तो उद्देश्य केवल और केवल यही है कि हम स्वयं को जान लें। इसलिए स्वयं को जानने में अगर बहुत सारे कहीं कोई विवाद हैं भी तो उन्हें हमें स्वीकार करना चाहिए, उन्हें मानना चाहिए, उन्हें पढ़ना चाहिए, उन्हें समझना चाहिए। वो हम बे कभी कोशिश नहीं करते हैं। इसलिए पदार्थ और ऊर्जा में आज तक जो भौतिकवादी हैं, जो आध्यात्मिक हैं, उनमें विवाद चलता रहा। जो कम्युनिस्ट विचारा के लोग हैं, नास्तिक किस्म के व्यक्ति हैं, जो आस्तिक किस्म के व्यक्ति हैं, उनमें विवाद चलता रहा। लंबे समय के बाद उन्होंने स्वीकारा कि दोनों एक ही एक ही सिरे हैं, एक ही वस्तु के दो सिरे हैं। मैं ये थोड़ा सा आपको वहाँ तक पहुंचाना चाहता था। ये आपका एक्सेप्टेंस चाहता था कि आप ये स्वीकार कर लें कि अच्छाई और बुराई कुछ नहीं है, जीवन और मृत्यु कुछ नहीं है, नास्तिक और आस्तिकता कुछ नहीं है, चेतन और अचेतन कुछ नहीं है, वो सब एक ही वस्तु के दो सिरे हैं। अगर ये दोनों एक ही वस्तु के दो सिरे हैं, एक ही आयाम के दो आयाम हैं और उन्हें मिले बगैर, उन्हें स्वीकार किए बगैर मनुष्य अपना बेड़ा पार नहीं लगा सकता, अपनी नैया पार नहीं लगा सकता। तो निश्चित रूप से ये जानने के बाद हम थोड़ी सी बात अब विधि पे करना चाहते हैं।
कल हमने आपसे वायदा किया था कि हम एक विधि पे ज़रूर आपसे बातचीत करेंगे। एक विधि है विपश्यना। विपश्यना में हम अपने सांसों को स्वीकार करते हुए इस विधि का प्रयोग कर सकते हैं। मनुष्य के पास एक ऐसी धरोहर है जिसे जब तक उसका जीवन है तब तक वो उसके पास है। जैसा कि कल हमने बताया कि बच्चे का जन्म सांस लेने से है और किसी भी मनुष्य की मृत्यु सांस छोड़ने से। हम जब सांस छोड़ते हैं तो सच बताएँ तो एक बार तो मृत्यु हो ही चुकी। सांस वापस नहीं आए तो मृत्यु हो ही जाएगी। और बच्चा अगर सांस ना ले, अगर वो सांस अंदर ना ले तो मृत माना जाता है। बच्चा नहीं रोता है, उसके फेफड़े नहीं खुलते हैं, वो सांस अंदर नहीं लेता है तो उसे जीवित नहीं माना जाता है, उसे मृत माना जाता है। तो सांस अंदर ग्रहण करना जीवन है और बाहर छोड़ना मृत्यु है। जीवन और मृत्यु का ये जो क्रम है, ये जीवन भर हमारे साथ चलता है। अगर मनुष्य शांत मन से बैठकर आँख बंद करके केवल और केवल जो हमारा जीवन और मृत्यु है उसे ही कंसंट्रेट कर दे, उसी पे, उसी पे ध्यान केंद्रित कर दे, वो समझ ले कि जब मैं सांस छोड़ रहा हूँ तो मृत्यु हो रही है, जब सांस अंदर कर रहा हूँ तो जीवन हो रहा है, या सांस अंदर कर रहा हूँ तो जीवन हो रहा है, और जब सांस बाहर छोड़ रहा हूँ तो मृत्यु हो रही है। वो जीवन और मृत्यु को हर सांस के साथ याद करता रहे तो निश्चित रूप से एक ऐसी घटना हमारे जीवन में घट जाती है कि जो अप्रत्याशित है, जो अनुभव का आधार है जिसका, उसे शब्दों से बयान नहीं किया जा सकता। तो अगर कोई भी व्यक्ति सांस की विधि के द्वारा शांत मन से बैठ के एकांत में आँख बंद करके केवल और केवल पूरा ध्यान, जितना भी उसका ध्यान है, जो भी कुछ सोच है, वो केवल और केवल सांस में सम्मिलित कर दे, केवल और केवल सांस के साथ उसका जीवन और मरण शुरू हो जाए, तो निश्चित रूप से वो दो अन्य विचार हैं जो जनरली जब मनुष्य अपने आँख बंद करता है और ये सोचता है कि मैं और विचार को अपने मन में ना आने दूँ, केवल और केवल वो विचार मेरे मन में आए जो मैं सोचता हूँ, जो मैंने आज निश्चय किया है कि मैं आज केवल और केवल सांस का विचार अंदर और बाहर जाने दूँगा, मैं देखूँगा कि मेरी सांस कैसे अंदर आती है और कैसे मेरी सांस बाहर जाती है, इस पे मैं विचार करूँगा। तो यकीन मानिए कि आपके विचारों की गति और तीव्र हो जाती है।
अगर एक सेकंड में दस विचार आते हैं तो निश्चित रूप से एक सेकंड में बीस विचार आने लगते हैं। अगर एक मिनट में सपोज़ साठ विचार आते हैं तो निश्चित रूप से वो 120 हो जाते हैं, सैकड़ों की संख्या में हो जाते हैं। क्योंकि जीवन का ये नियम है कि अगर आप किसी को बांधना चाहते हैं तो निश्चित रूप से वो खुलना चाहता है। आप चाहते हैं कि मेरे मन में कोई भी विचार ना आए तो ऐसा संभव नहीं है कि विचार नहीं आए, लेकिन मेरा मत यह है, बल्कि अनुभव है जीवन का बहुत सारे लोगों का, कि जैसे ही आप विचारों के बारे में सोचते हो कि किसी विचार ना आए और मेरा मन शांत हो जाए, आपका मन दुगनी तरह से अशांत हो जाता है और विचारों की उत्पत्ति दुगनी हो जाती है। लेकिन आपको घबराना नहीं है, आपको बिल्कुल नहीं घबराना है। आप विचारों को रोकने की कोशिश करेंगे तो निश्चित रूप से रोक नहीं पाएँगे। आप उन विचारों का स्वागत कीजिए, लेकिन स्वागत ऐसे कीजिए जैसे आपने देखा होगा कि बहुत सारे जब लोगों की बेटी की शादी होती है तो वे गेट पे, जो भी वहाँ विवाह स्थल होता है उसके गेट पे खड़ा रहता है। जो भी मेहमान आता है उससे हाथ जोड़ के नमस्कार करता है और उसे इशारा करता है पंडाल में जाने के लिए। और फिर उसने खाना खाया नहीं खाया, कहाँ रहा, कहाँ बैठा, कहाँ उठा, क्या किया, वो बहुत ज्यादा जानकारी वो नहीं रख सकता क्योंकि वो तो गेट पे खड़ा है। आप भी ध्यान के गेट पे खड़े हैं, आप भी ध्यान के उस गेट पे खड़े हैं। जो भी विचार आ रहा है उसे हाथ जोड़ के स्वागत करके आप उसे आगे बढ़ा देते हैं। आपका उसमें कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होना चाहिए। इन्वॉल्वमेंट मीन्स आपको जिस तरह से मैंने एक उदाहरण दिया कि उसमें उसने खाना खाया है, नहीं खाया है, वो ठीक बैठा है, ठीक नहीं उठा है, सैकड़ों लोग हैं, हजारों लोग हैं, किसका ख्याल रखेंगे आप? इसी तरह से जो हजारों विचार आपके मन में आते हैं, उन सारे विचारों के बारे में आपको कुछ लेना देना नहीं है, कोई अपना इन्वॉल्वमेंट नहीं करना है, उनमें सम्मिलित नहीं होना है, उस विचार में कोई अपना विचार सम्मिलित नहीं करना है, ये कोशिश करनी है, आसान काम नहीं है, निश्चित रूप से बहुत कठिन काम है। मैं भी ये बात स्वीकार करता हूँ कि आसान काम नहीं है, लेकिन इसके अलावा कोई चारा नहीं है। हमें जैसे ही हम विचारों को बंधित करने की कोशिश करते हैं, विचारों की संख्या और तीव्रता दोनों बढ़ जाती हैं, और जब बढ़ जाती हैं तो उन्हें बढ़ने दीजिए, उन्हें आने दीजिए। बस हमें कोशिश करनी है कि हम उनका स्वागत करके उन्हें दूसरी तरफ भेज दें, दूसरे द्वार की तरफ भेज दें, उन्हें कह दें कि आप इस द्वार से घुसे हैं, पिछले द्वार से आप निकल जाएँ, मैं इसमें आपकी कोई सहायता नहीं कर सकता, मैं आपके साथ चल नहीं सकता हूं, मैं आपका कोई, कोई आपका साथ नहीं दे सकता हूं। निश्चित रूप से अगर ये भाव आप में उत्पन्न हो गया तो विचार आएँगे और चले जाएँगे। आपका इन्वॉल्वमेंट ज़ीरो हो जाएगा। और ये तभी संभव है, उसके लिए जो प्रक्रिया, हम श्वास की प्रक्रिया, विपासना की जो प्रक्रिया की बात कर रहे हैं, वो ये बात कह रहे हैं कि अगर आप आते और जाते सांसों पे ही अपना पूरा ध्यान केंद्रित करेंगे तो निश्चित रूप से आपको उतनी फुर्सत नहीं होगी जो विचार आए हैं उनमें आप सम्मिलित हों। और सम्मिलित नहीं हो तो विचार थक जाएँगे एक दिन। विचार सोचेगा, यार मैं तो दो बार जा लिया, चार बार जा लिया, इस गेट से जाता हूँ, उस गेट से निकल जाता हूँ। ये व्यक्ति तो वो हम सम्मिलित ही नहीं होता। <clears throat> ये व्यक्ति तो हम मेरा साथ ही नहीं देता, फिर वो आना बंद कर देता। वो आना बंद कर देता है तो एक स्टेज ऐसी आती है जिसमें आपका मस्तिष्क वो विचार विहीन हो जाता है, उसमें किसी तरह के कोई विचार नहीं होता। और जैसे ही वो घटना घटती है कि कोई भी विचार आपके मस्तिष्क में नहीं आता, आप दृष्टा बन जाते हो। आप दृष्टा बन जाते हो, फिर विचार आ रहे हैं और जा रहे हैं, आप उन्हें देख रहे हैं, उनमें सम्मिलित नहीं हो रहे हैं, इसलिए एक दृष्टा बन जाते हो। जैसे ही आप दृष्टा बनते हो <coughs> वैसे ही निश्चित रूप से वो ध्यान की अवस्था में आप पहुँच जाते हैं। उसी को ध्यान कहते हैं। जब आप दृष्टा बन जाते हैं तो ध्यान की प्रक्रिया पूरी हो जाती है। सबसे पहले आप ये देख पाते हैं कि मेरा शरीर अलग है और मैं अलग हूँ। सबसे पहले आपने देखा है कि मेरे जो आने वाले विचार हैं वो अलग हैं और मैं अलग हूँ। और फिर ये देखते हैं कि मेरा शरीर अलग है और मेरी आत्मा अलग है। मैं अलग हूँ, मेरा शरीर अलग है। और जैसे ये भाव उत्पन्न होता है कि मैं अलग हूँ और मेरा शरीर अलग है, वैसे ही शरीर से जुड़ी हुई जितनी भी चीजें हैं, नाते हैं, रिश्ते हैं, साधन हैं, जो भी कुछ हैं, वो आप ये महसूस करने लगते हो कि वो मेरे से अलग है, उनका मेरे से कोई जुड़ाव नहीं है। और ये जो घटना है, जो घटती है किसी भी के जीवन में, वो ध्यान की पहली स्टेज कहलाती है। यानी कि अगर मैं शब्दों में ही कुछ बताना चाहूँ तो मैं कहूँगा कि मस्तिष्क को विचार विहीन करके एक दृष्टा का जब भी आपको ये आभास हो जाए कि मैं एक दृष्टा के रूप में हूं, तो ये ध्यान की पहली कड़ी है और ये सांस के द्वारा बहुत आसानी से प्राप्त की जा सकती है, क्योंकि सांस का अर्थ है जीवन और मृत्यु। जीवन और मृत्यु को हम हर सांस के साथ याद करते हुए अगर पूरा ध्यान उसी पे केंद्रित कर दें तो निश्चित रूप से जितने भी और सब विचार हैं वो सुन्न हो जाते हैं, वो भारहीन हो जाते हैं। और जैसे ही वो भारहीन होते हैं, आपका व्यक्तित्व भी भारहीन हो जाता है। आप एक दृष्टा के रूप में स्थापित हो जाते हो, आप वो सब कुछ देख पाते हो जो आप देखना चाहते थे। आप स्वयं को जानने जानने की एक घटना घट जाती है कि जिसमें आप अपने को जान सकते हो। आज एक छोटी सी विधि के बारे में हमने आपसे बातचीत की। बहुत सारी विधियाँ हैं, अगर संभव हुआ तो कल हम दूसरी कुछ विधियों के बारे में आपसे बातचीत करेंगे। आज हम आपको यहीं तक और इतना ही कुछ बताना चाहते थे। हम मुख्य रूप से बताना चाहते थे कि चेतन और अचेतन में कोई फर्क नहीं है, वो एक ही चीज के दो आयाम हैं। मृत्यु और जीवन दो चीजें नहीं हैं, वो एक ही वस्तु के दो पहलू हैं, एक ही जीवन के दो स्वरूप हैं। और आस्तिकता और नास्तिकता, पदार्थ और भौतिकता, भौतिकता और आध्यात्मिकता, सब दोनों आयाम हैं। इस पे चर्चा करते हुए हमने ध्यान की एक बहुत आसान सी विधि जो कोई भी व्यक्ति कहीं भी बैठ के, किसी भी जगह, किसी मंदिर मस्जिद की आवश्यकता नहीं है, कहीं भी बैठ के, पेड़ के नीचे बैठ के, अपने कमरे में बैठ के, अपने घर में बैठ के, अपनी छत पे बैठ के, कहीं भी ये प्रयास कर सकता है। और मुझे ये उम्मीद है कि इस साधारण सी विधि से, इतनी आसान विधि से एक दिन निश्चित रूप से आपके जीवन में एक घटना घटित होगी और वो घटना जब घटेगी तो आपके जीवन की दशा बदल जाएगी। मैं ऐसा मेरा अनुभव है और मैं ऐसा महसूस करता हूँ। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी बात खत्म करना चाहूँगा। अगर किसी का भी कोई प्रश्न इससे संबंधित है तो निश्चित रूप से मेरे से पूछ सकता है। मेरा जो ज्ञान है, मेरा जो अध्ययन है, जो अनुभव है, उसके आधार पे मैं जरूर आंसर करने का प्रयत्न करूँगा। आप सब लोगों ने मुझे ध्यान से सुना, उसके लिए मैं हृदय से आपका कृतज्ञ हूँ, हृदय से आभार व्यक्त करना चाहता हूँ। बहुत बहुत आभार।
कल के विषय और आज के विषय में अगर किसी के भी मन में कोई प्रश्न है तो वो निसंकोच हमसे पूछ सकता है। हम पूरा प्रयास करेंगे कि हम उसे आंसर करें। निश्चित रूप से एक जटिल विषय है, आसान विषय नहीं है, क्योंकि जैसा कि कल भी हमने कहा था कि इस विषय पे बोलने के लिए शब्दों का चयन और शब्दों के द्वारा उसे स्थापित करना बहुत मुश्किल काम है। सच बात तो संभव नहीं है, संभव काम है। लेकिन फिर भी आज तक पूरे विश्व में जितने भी दार्शनिक हुए हैं, उन्होंने जो कुछ बोला है, जो कुछ समझाने का प्रयास किया है, उसे समझने के बाद, उसे पढ़ने के बाद, उसे अनुभव करने के बाद जो शब्द मुझे मिले हैं, उन शब्दों से आप तक पहुंचाने का मैंने प्रयास किया है। इसलिए अगर किसी के मन में कोई भी, किसी भी तरह का कोई प्रश्न है तो वो निसंकोच हमसे पूछ सकता है। अगर कोई क्वेश्चन नहीं है तो मैं फिर आप सब लोगों से विदा चाहूँगा और अंततः एक बार फिर आप सबका आभार प्रकट करना चाहता हूँ। आपने मुझे ध्यान से सुना, उसके लिए मैं हृदय से आपका आभारी हूँ। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।